जैसा कि आप देख सकते हैं रेलवे का सत्ताईस हज़ार प्लस फैक्ट्स सार संग्रह प्रीवियस ईयर का मिल जाएगा और समान अध्ययन का ये बुक है, उन्नीस सौ बानवे से दो हज़ार तेईस तक इसमें दिया गया है, जो कि जितने भी रेलवे का वैकेंसी है, चाहे R P F, A L P, technician, group D, अगर इन सब का तैयारी कर रहे हैं तो इस बुक को आपके पास रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यह प्रीवियस ईयर का इसमें सारा जो प्रश्न है मिल जाएगा और जो भी एग्जाम आप देने जाइएगा आपको यहाँ से बहुत बेनिफिट्स मिलने वाला है। और यह किरण पब्लिकेशन का बुक है, आपको पता ही है, अगर नहीं पता है तो इसका रिव्यू आप कहीं भी कर सकते हैं, जो कि किरण पब्लिकेशन एक मतलब अच्छा बुक माना गया है, या इसका प्रैक्टिस सेट हो चाहे सार संग्रह हो, <clears throat> तो आप इसको ले के अपना तैयारी को मजबूत कर सकते हैं और एग्जाम में अच्छा से अच्छा नंबर ला सकते हैं। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके परचेस कर सकते हैं। और मैं इस बुक को रिव्यू किया हूँ, अच्छा बुक है। जैसे कि मैं जब तैयारी करता था तो इस बुक को मैं पढ़ा हूँ, तो आपको मैं सजेस्ट करने आया था कि इस बुक को आप अपना जो भी रूटीन है उसमें शामिल करिए और एग्जाम में अच्छा से अच्छा नंबर लाइए।
पुलिस वेरिफिकेशन के बारे में बता ही दिया हूँ, ये कुछ नहीं होता है, बस नॉर्मल सा एक फॉर्मेलिटी होता है। जिनके ऊपर केस कुछ नहीं है उनका डरने की कोई जरूरत नहीं है, और जिनके ऊपर छोटा मोटा भी केस अगर हो गया है झूठा मोटा, वो जाके लोकल थाने में अपना नाम करवा सकते हैं। और मैं शुरुआत में ही बता दिया हूँ कि जो जेन्युइन स्टूडेंट होते हैं वो ज़्यादा लफड़ा में नहीं पड़ते हैं, और जिनको मतलब ही नहीं रहता है कि हमको जॉब करना है वो तो दिन भर इधर उधर लड़ाई झगड़ा करते ही रहते हैं। तो I hope video कैसा लगा है आप लोग बता दीजिएगा।
होता है।
पुलिस वेरिफिकेशन तो इसमें क्या क्या आपको नहीं करना चाहिए, जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो आपको सबसे पहले कि किसी से झगड़ा नहीं करना चाहिए। और खासकर ये देखा गया है कि बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो दंगा फसाद में या। जय हिंद साथियों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बात करने वाला हूँ पुलिस वेरिफिकेशन को लेकर, जो कि जो भी सरकारी नौकरी का चाहत रखते हैं, खास करके डिफेंस लाइन में जो आना चाहते हैं, पुलिस विभाग में जॉब करना चाहते हैं, उनके लिए वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा। मैं अपना एक्सपीरियंस खुद शेयर करने वाला हूँ, और ख़ास करके जो आर पी एफ का तैयारी कर रहे हैं और आर पी एफ में आना चाहते हैं उनके लिए तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने ही वाला है, क्योंकि मैं खास करके उन्हीं के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, जो कि आप लोगों को कमेंट था तो मैं सोचा कि चलो इस पर भी मैं एक वीडियो बना देता हूँ। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जो भी मैं आने वाले समय में वीडियो डालूँ तो आप तक पहुँच सके। तो पुलिस वेरिफिकेशन कब होता है वो चीज़ मैं बता देता हूँ। तो बहुत सारे डिपार्टमेंट में देखा गया है कि ज्वाइनिंग के बाद पुलिस वेरिफिकेशन होता है, लेकिन आर पी एफ में पिछले साल ज्वाइनिंग से पहले हुआ था, और आने वाला भी आने वाले भी समय में भी शायद ज्वाइनिंग से ही पहले करवा लिया जाएगा। ज्वाइनिंग से जस्ट एक महीना पहले होता है पुलिस वेरिफिकेशन। तो इसमें क्या क्या आपको नहीं करना चाहिए, जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो आपको सबसे पहले कि किसी से झगड़ा नहीं करना चाहिए। और खासकर ये देखा गया है कि बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो दंगा फसाद में या कोई रेल रोको आंदोलन में शामिल हो जाते हैं और उनको पकड़ के लेके चले जाते हैं। तो अगर एक बार अगर पकड़ के उठा के ले गए हैं पुलिस वाले तो कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता है, लेकिन बार बार आपको थाना में आपका नाम दर्ज है तो आपको दिक्कत आ सकता है।
ऐसा तो देखा गया है कि जो स्टूडेंट होता है, जिनका सपना होता है कि नहीं मैं जॉब करना चाहता हूँ और ख़ास करके डिफेंस में जाना चाहता हूँ, तो वो किसी से झगड़ा और मारपीट नहीं करते हैं। और जैसे कि स्टूडेंट ही आते हैं ना ये ये सब पुलिस विभाग में, तो उनको पता रहता है कि अगर मैं एक बार किसी से बड़ा झगड़ा कर लिया, मारा पीटी हो गया, किसी को मतलब गोड़ हाथ पैर ये सब तोड़ दिया और नाम चला गया, कोर्ट कचहरी में हो गया, तो ये सब तो जो जेन्युइन स्टूडेंट होते हैं वो नहीं करते हैं। लेकिन कोई गलती से झूठा उन पर कोई केस कर देते हैं थाना में, तो उनको क्या करना चाहिए मैं वो चीज़ बता देता हूँ कि अगर झूठा केस में आपका नाम चला गया है तो सबसे पहले आपको जो थाना में आपका नाम गया है वहाँ से आप नाम कटवा लीजिए, और झूठा रहेगा तो ऐसा ही नाम काट दिया जाएगा। तो सबसे पहले ये काम करना है। और जो जेन्युइन स्टूडेंट होते हैं वो झगड़ा के लफड़ा में नहीं पड़ते हैं। अगर किन्हीं का गलती से अगर हो भी गया है ऐसा, तो फॉर्म फिलअप करते समय आपको क्रिमिनल केस का बहुत सारे ऑप्शन रहता है कि आप क्रिमिनल केस में इन्वॉल्व हैं, तो आपको सही सही बताना है। अगर सही सही बताते हैं तो आपको चांसेस ज़्यादा रहता है कि पुलिस वेरिफिकेशन जब हो तो वो सब मिलाता है कि आप फॉर्म भरते समय क्या इसको नो किए थे, यस किए थे। तो जो आपके साथ में बीता हुआ है वो सही सही आप पे करिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट आपको जीत होगा। मान के चलिए आप कोर्ट में भी जा सकते हैं कि ना मैं तो कोई भी साक्ष्य छिपाया नहीं था, सारा साक्ष्य मैं बताया था। तो जिनके पास में छोटा मोटा अगर केस हो गया है और वो बरी हो गया है तो उनके लिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए चल रहा है और वो छिपा दिए हैं तो उनका थोड़ा दिक्कत हो सकता है। और हमको तो ऐसा नहीं लगता है कि जो जेन्युइन स्टूडेंट होते हैं वो ये सब के मामले में पढ़ते हैं। और तो चलिए, पुलिस वेरिफिकेशन एक अहम रोल निभाता है। तो पुलिस वेरिफिकेशन कब होता है वो मैं बता देता हूँ। जैसे आप एग्ज़ाम दिए, फिजिकल हुआ, मेडिकल हुआ, ये सब प्रक्रिया हो गया, तो आपको विदिन मेडिकल के एक महीना बाद या चाहे दो महीना बाद जब आपका ट्रेनिंग के लिए ए, सारा शेड्यूल निकल जाता है तो आपको पुलिस वेरिफिकेशन लोकल थाना में जाता है, डायरेक्ट लोकल थाना में नहीं जाता है, ये चीज़ समझिए। सबसे पहले आता है डी एम ऑफिस, आपका जो डिस्ट्रिक्ट होगा वहाँ आएगा। अगर लेट होता है ना तो आपको डी एम ऑफिस में जाके पता करना चाहिए कि हाँ मेरे नाम से कोई पुलिस वेरिफिकेशन आया है या नहीं आया है। जैसे ही आप देखिएगा कि एक महीना से अधिक हो रहा है तो आप जाके पता कर सकते हैं डी एम ऑफिस, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। मैं वही मैं जो मैं बता रहा हूँ मैं सेम किया था, हमको लगा था कि लेट हो रहा है, बहुत सारे लोग ट्रेनिंग सेंटर चला चले भी गए, तो हमको लगा कि नहीं पता करना चाहिए एक बार, तो मैंने जाके पता किया था। तो आप खुद से जाके सारा चीज़ करवाइए, हैंडल करवाइए, आपको जल्दी हो जाएगा ना। तो आप सिस्टमेटिक तरीका से आएगा तो थोड़ा लेट हो सकता है। तो आप वहाँ पे विजिट करिए, फिर वहाँ के बाद एस पी ऑफिस जाएगा, वहाँ आपको सारा चीज़ मिलाएगा। अगर सारा रिकॉर्ड देखा जाता है कि हाँ इस बंदे के ऊपर कोई केस तो नहीं है, और अगर केस है तो केस ख़त्म तो हुआ या नहीं हुआ है, ये सब सारा चीज़ देखा जाता है। अगर कुछ भी नहीं है, आपके ऊपर कोई दाग नहीं है, तो आपको बहुत जल्द ही पुलिस वेरिफिकेशन हो जाएगा। और फिर लास्ट में आएगा जो आपका लोकल थाना रहेगा, लोकल थाना या चौकी जिसको बोला जाता है, वहाँ आपको आएगा। वहाँ पे मर मिठाई जो भी होगा आप मांगेंगे वो, और खुशी के जो माहौल रहता है उसमें आप पार्टिसिपेट करिए उन्हीं लोग के साथ में आप, और बोलिए कि ठीक है सर थोड़ा जल्दी यहाँ से डिस्पैच कर दीजिए। लोकल थाना से जैसे ही आपको डिस्पैच होगा पुलिस वेरिफिकेशन, उसके बाद वहाँ पहुँच जाएगा जहाँ से वो आया है, जैसे कि हेडक्वार्टर से वो आता है, वहाँ जैसा ही पहुँच जाएगा आपका पुलिस वेरिफिकेशन, उसके जस्ट दस दिन आठ दिन के बाद आपका एक जीमेल पे, जो आप ऑनलाइन में जीमेल दिए थे, उस जीमेल पे आपका ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा। और एक चीज़ मैं और बता देना चाहता हूँ कि जो भी आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं उसमें एक एक्टिव जीमेल आईडी और एक एक्टिव मोबाइल नंबर डालिएगा, क्योंकि जीमेल पे ही सारा चीज़ आपका प्रक्रिया मतलब होने वाला है, ठीक ना। तो ये चीज़ को आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि जीमेल जो आप मतलब खोलते रहते हैं, जिस पे आप मैसेज आते रहता है, उसी को आपको जीमेल आईडी देना है। तो सारा चीज़ आपको जीमेल पे ही होने वाला है। और पुलिस वेरिफिकेशन के बारे में बता ही दिया हूँ, ये कुछ नहीं होता है, बस नॉर्मल सा एक फॉर्मेलिटी होता है। जिनके ऊपर केस कुछ नहीं है उनका डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, और जिनके ऊपर छोटा मोटा भी केस अगर हो गया है, झूठा मोटा, वो जाके लोकल थाने में अपना नाम कटवा सकते हैं। और मैं शुरुआत में ही बता दिया हूँ कि जो जेन्युइन स्टूडेंट होते हैं वो ज़्यादा लफड़ा में नहीं पड़ते हैं, और जिनको मतलब ही नहीं रहता है कि हमको जॉब करना है, वो तो दिन भर इधर उधर लड़ाई झगड़ा करते ही रहते हैं। तो I hope video कैसा लगा है आप लोग बता दीजिएगा। जितना मुझे जानकारी था मैं उतना शेयर कर दिया हूँ। और हाँ, एक मैं किरण पब्लिकेशन का जो बुक अभी तक नहीं लिए हैं उनका मैं सजेशन करना हूँ कि आपका जो भी मतलब स्टडी मटेरियल है उसमें किरण पब्लिकेशन आप शामिल करिए। अगर शामिल नहीं किए तो आप मतलब तैयारी समझ के अधूरा रह जाएगा। उसमें मैं बता ही दिया हूँ कि बहुत मतलब पिछले ईयर्स का प्रश्न है, उसमें N T P C, R P F, group D ऐसे अब कर लेते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको सिलेक्शन पक्का है। तो चलिए आज के वीडियो में।